क्लास 12 मैनमेटिक्स का चैप्टर नमबर सेकेंड इन्वर्स टिगनोमेट्रिक फंक्शन की मिसलिनियस एक्सराइज का आज हम लगाएंगे कोश्चन नमबर 8 और 9 तो आपको लगता है कि यह ITF की प्रोपर्टीज लगा कर सौल होंगे बिलकुल हो सकते हैं प्रोपर्टी लगा कर लेकिन CBSC ने A प्रोपर्टी इसको क्या किया है हटा दिया है तो आप इनका use नहीं कर सकते हैं, आप exam में कर सकते हैं, wrong नहीं होगा, लेकिन आपको property जब दी नहीं है, तो आप avoid करिए कि इसको हम use नहीं करेंगे, हम 11th class की एक simple सी trigonometric के formulas का use करेंगे और questions को solve करेंगे, तो मैं हूँ आपका investment और इजार उद्दी चैनल को अगर subscribe नहीं किया और direct जाईए, folder के अंदर और पूरी NCID की आप क्या कर सकते हैं, practice कर सकते हैं, apart from NCID, PYQ, MCQs and case studies की practice करनी तो individual chapter में जाईए, description में link share कर दूँगा, मैं इस chapter का, NCID का भी और अलग folder भी, इसका individual chapter का, तो आप वहां से direct जो है, folder के अंदर जाकर practice कर सकते हैं, चलिए start करते हैं, देखें, अब यह question है, यह भी आप property से कर सकते हैं, लेकिन जरुवत नहीं है property से करने की, देखें, आप क्या करेंगे, left से right लाना है, हम right से left भी तो ला सकते हैं, है ना, तो सबसे पहले हम यहाँ पर right hand side लेगे, तो right hand side में क्या लिख रखा है, one upon two, cos inverse, one minus x upon one plus x, right, अब द 2 theta का 10 में क्या formula होता है, one minus 10 square theta upon one plus 10 square theta, अब देखें, होता क्या है, अगर आपने 11 class में यह formulas के derivation नहीं पड़े हैं, या formulas याद नहीं है, तो इसका कोई इलाज नहीं है, इनका याद होना बहुत जरूरी है, तब ही यह question solve होंगे, अब जिरा सोचिए कुछ-कुछ इस कितने लग रहे हैं, लेकिन यहाँ पर square होना चाहिए, क्या होना चाहिए, square, तो हम square देखो, यहाँ से कुछ-कुछ आप समझ सकते हैं कि यह under root है, तो मैं इसको under root x का क्या लिख सकता हूं, square लिख सकता हूं नहीं, यह हो गया, 1 by 2 cos inverse 1 minus under root x whole square upon 1 plus under root x whole square, यह ऐसे bracket में लिख लेना अब यहाँ पर इस value को, under root x को आप माल दीजिए, 10 theta, तो यहाँ से अगर मैं theta निकालूं, तो यह 10 इदर आकर क्या बन जाएगा, inverse हो जाएगा, equal to क्या हो जाएगा, theta, तो theta की value 10 inverse under root x हो जाएगी, यहाँ से जरूद पड़ेगी, इसलिए निकाल लिए है मैंने, आप देख upon 1 plus 10 square theta, अब देखें, मैंने inverse की किसी भी property का use नहीं किया है, सीधा trigonometric का formula लगाना, यह value देखो किसके बरावर है, cos 2 theta के और यह cos inverse है, तो यह किसके बरावर हो जाएगा, 1 by 2, cos inverse, cos 2 theta, अब cos inverse, cos theta क्या होता है, theta होता है, अब यहाँ theta की जगा कौन है, 2 theta है, तो 2 theta आ जाएगा यहाँ से, 2 से 2 cancel हो गया, किसके बरावर हो गया, theta के, और theta यहाँ से हमारे पास आ चुका है, किसके बरावर है, equal to 10 inverse under root x, left hand side, कैसे, solution पतंद पसंद आ रहा है ना, तो आप channel को subscribe ज़रूब करें, बाइल आइकन को दबाएं, डेली आपको जो है, notification मिलता रहेगा, complete NCRD लगाईए, PYQ लगाईए, MCQs लगाईए, सारा course already available है, बस आपको क्या करना है, subscribe करना है channel को, चलिए, आगे बढ़ते हैं, यह question तो बहुत simple way में मैंने करा दिया, आपको यह चीज जो है आप याद र क्या conditions बनी थी, कि इसका under root हटाना है, तो under root हटाने के लिए आपको क्या करना है, इसका square बनाना पड़ेगा, square बनाएंगे तभी तो under root हटेगा, तो इसका square कैसे बनाएंगे, cot inverse left hand side, cot inverse, अब 1 को क्या लिख सकते हैं, cos square theta plus sin square theta कितना होता है, 1 होता है, और sin 2x का formula क्या होता है, 2 sin x cos x, लेकिन यहाँ पर sin 2x नहीं है, कौन है, sin x है, तो half angle के लिए यह half हो जाएंगे, 2 से 2 हट जाएगा, तो sin x का formula ही हो जाएगा, 2 sin x y 2 cos x y 2, इसलिए हम यहाँ पर जो cos x plus cos square x plus sin square x equal to 1 लेंगे ना, तो यहाँ पर भी हमें क्या लेना पड़ेगा, half angle लेना पड़ेगा, है ना, पूरे angle के लिए बन होता है, angle same होना चाहिए, angle चाहिए कुछ भी हो, same होना चाहिए angle, तो बताएगे बन की जगा क्या लिख सकता हूँ, ठीडी, ठीडी, बन की जगा लिख सकता हूँ, cos square x y 2 plus cos, sin square x y 2, sin square x y 2, एक काम करता हूँ, यहाँ पर space नहीं है, तो मैं थोड़ा इदर से लिखता हूँ इसको, question आप लिख लीजिए, यहाँ से देखे, cot inverse, under root, cos square x y 2 plus sin square x y 2, और sin x की जगा कह लिखूँगा, 2 sin x y 2, और cos x y 2, right, यह पहला term होगे आपका, ओपर का, यह वाला term होगे, आप second वाले में भी बिल्कुल सेम ऐसे लिखेंगे, plus की जगा क्या आजाएगा, minus आजाएगा, है ना, तो इसको मैं हटा देता हूँ, देखेंगे, plus, under root, cos square x y 2, plus, sin square x y 2, minus 2 sin x y 2, cos x y 2, लिख सकते हैं, right, नीचे भी ऐसा ही है, बस यहाँ plus की जगा क्या है, यहाँ पर, minus है, बहुत ही simple question है, बस अपने को क्या करना है, यह दो formula's का use करना है, तो बताएगे क्या होगा, cos square x y 2, plus, sin square x y 2, plus, 2 sin x y 2, cos x y 2, जो भी formula implement हो रहे हैं, उनको आप note कर लिया करें, साइड में, क्योंकि यह formula अगर याद थी, तो at least हम तो याद कर लो, इनको under root, क्या हो जाएगा ही, cos square x y 2, plus, sin square x y 2, minus 2 sin x y 2, cos x y 2, राइट, चलिए, अब यह whole square बन गए, बताएगे क्योंकि इसका formula, a square plus b square plus 2ab, तो यह क्या बन जाएगा, cot inverse, यह बन गया, cos x y 2, plus, sin x y 2, का whole square, under root, plus under root, यह बन जाएगा, cos x y 2, यह minus है न, minus 2, यह भी वाला formula बनेगा, तो minus का sin x y 2, का whole square, नीचे भी यह, same, cos x y 2, plus sin x y 2, का whole square, minus under root, cos x y 2, minus sin x y 2, का whole square, है, होगे, अब देखे, यह हो गया, cot inverse, square, से under root, हट जाएगा, तो क्या बन जाएगा, यह, cos x y 2, plus sin x y 2, minus, square, से under root, हट जाएगा, तो यह हो गया, cos x y 2, minus sin x y 2, नीचे भी से, cos x y 2, plus sin x y 2, उपर plus है, उपर क्या है, plus, नीचे क्या है, minus है, तो यह हो गया, cos x y 2, minus sin x y 2, bracket open करना है, simplify करना है, answer आजाएगा, यहाँ से, तो यह क्या हो जाएगा, cot inverse, cos x y 2, plus sin x y 2, plus cos x y 2, minus sin x y 2, bracket open कर दीए, मैंने, नीचे भी bracket open करेंगे, तो क्या हो जाएगा, cos x y 2, ऐसे घोशन है, हाथ ठका गयते, घोशन होता है, माइनस ही, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, plus हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, sin x y 2, sin से sin cancel, cos से cos cancel, तो यह किसके बरावर हो गया, cot inverse, cos x y 2, cos x y 2 कितना हो गया, 2 cos x y 2, नीचे हो जाएगा, 2 sin x y 2, 2 से 2 cancel हो जाएगा, तो यह कितना हो गया, cot inverse, cos upon sign, cos upon sign कौन होता है, cot होता है, तो यह हो गया, cot xy2, cot inverse, cot theta क्यों होता है, theta होता है, तो कितना आ गया, xy2, यहीं हमें क्या करना था, proof करना था, तो इसमें तो property की जरूरत भी नहीं थी, यह तो simple से formula लगाई है, आंसर आ जाएगा, तो वीडियो पसंद आए हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल एकन दबाए, मिलते हैं next question में,